आपके आपको बताऊंगा यदि आपके पास DTH का setup box है और उसे आपको picture quality एच्छी नहीं मिल रही है फिर आपकी इसमें picture quality लो मिल रही है तो उसको कैसे picture quality को काफी अच्छी बना सकते हैं और उसको कैसे सही कर सकते हैं तो आज मैं आपको उसके बारे में आपको पुरिज्यान करी दूँगा तो वीडियो पे बने रहे हैं और देखते जाए कि कैसे आप अपने setup box की picture quality को काफी अच्छी कर सकते हैं या आपके पास TV 32 इंच है या फिर 40 इंच है या पचास इंच है या फिर 55 इंच है फिर उसके ऊपर है और उसमें आपने MPG for setup box लगा के रखा है तो उ इसमें कुछ settings कुछ इस तरह से आएंगी तो आप देख सकते है पहले आपकी जो होगी तो channel edit करने के लिए आएगी second आपका आएगा system settings आएगा चौथा आपको installation आएगा चौथा utility आएगा और चौथा media center आएगा तो यहाँ पस आपको आ जाना है system settings पे आजाना है system settings में आन कि आपको यहाँ पस सबसे पहले आपको A-V settings में आना है A-V settings में जब भी आप आएंगे तो यहाँ पस देख सकते हैं कि यहाँ पस A-V settings सबसे पहले आप देख सकते हैं तो यहाँ पस आप देख सकते हैं कि यहाँ पस जो आपकी picture quality है तो पहले picture quality आप देख सकते हैं कि इसम पिर इसके बाद 720p, 50 हाटेज हो गया, फिर इसके बाद 720p, 16 हाटेज, 1080i, 15 हाटेज, फिर इसके बाद आपको, 1080i, 16 हाटेज, फिर इसके बाद आपको यहां पर मिलता है, और यदि आपको इसमें आटो रखना है, तो आटो रख सकते हैं, आटो आपको जो होगा, तो आटोमेटिक डिटेक्ट कर लेगा, कि आपको TV का 4K है, कि 2K है, फिर आपको नॉर्मल है, वो आटो में आपको डिटेक्ट कर लेगा, यदि आपको बड़ी TV है, तो आपको हाई तो इस तरह आप अपने टीवी का पिच्चर क्वाल्टी बढ़ा सकते हैं, फिस के बाद आपको कैसे और भी जगे से पिच्चर क्वाल्टी को बढ़ाना है, वो भी मैं आपको बताऊंगा, तो इसमें आप देख सकते हैं, नेक्स्ट आपका यहां पस है, यह सभी चीजे आपको यहां पस से मिलेगी, तो इसमें आपको टीवी रेडियस जो होगा, इसमें ओके करेंगे, तो आपको कितना आपको रखना देख सकते हैं, फोर इंटो सिक्स, या फिर फोर इंटो थ्री, और सोला इंटो नाइन, आपको जो रेशियो में रखना, उस रेशियो में आपको इसको रख सकते हैं, यहां पस से आप बैक करेंगे, तो आपको शेप करने के लिए मागेगा, यहां पस आपको शेप कर देना है, शेप करने के बाद आपको किछी तरह से बैक होना है, बैक होने के बाद आपको यहां पस सबसे पहले यहां पस जो आपका कलर टमप्रेचर तो आपको इसमें कितना रखाया बैक वाले में आप देख सकते हैं एक दम हो जाएगा और फिर इसके बाद आप जीरो रखेंगे हो जाएगा यह टाइम आउट को हो गया फिर यहां पस चैनल जब आप चेंज करते हैं तो उ कभा आपको कलर में आना है इसके बाद आपको निष्ट मिलेगा ब्राइटनेस में आपको कितना रखना है आपको टी बी मिल जाएगा बढ़ना बढ़ाने के लिए कौनड़र बगयरा और यहां पस तबी मिल जाएगा तो देख सकते हैं इसमें 50-50 में भी रखा हूँ इसक सकते हैं आपका अपने हिसाब से उसको रख सकते हैं यह देख सकते बढ़ रहा है और भी बढ़ रहा है फिर हंड मैंने इसको 20 पे कर दिए तो 20 में देख सकते हैं कि बहुत ही डार्क दीख रहा है तो इसमें थोड़ा चेंजिंग करूंगा 50 कर सकते हैं 16 Chrisch 20 और इसके बाद आपका डायेट 100 आता है इसमें आपको जित्ते में आपको अच्छा लगे उसमें आप इसको सेटिंग कर सकते हैं तो इसमें आपको शेप करके बैक कर देना है और बैक करने के बाद आपको बैक आ जाना तो देख सकते हैं इसकी picture quality जो है तो काफी अच्छी हो चुकी है और इस तरह से आप अपने box की picture quality बगएरा को बढ़ा सकते हैं और picture quality को improve कर सकते हैं तो I hope की वीडियो आपको समझ में आगई होगी तो वीडियो आपको अच्छी लेगो तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल्स पर पहली बाए तो चलो को सस्क्राइब करना ना बूलना एस लेक्टिस्ट वीडियो पाने के लिए तो मिलते हैं आपको अंगले बीटूपे आज के लिए बस इतना ही नमस्कार